दिल्ली से है विरेंदर जी स्वागत है आपका हां जी नमस्कार जी नमस्कार सर मेरम बात हो पाई कि हकीन साथ बिलकुल बात की जी बात हो रही है जैहिन स्वागत है आपका नमस्कार गुरु जैहिन आपका स्वागत है बताए क्या सवाल है नहीं दोनों एक तो यह सेफ भा कॉन सा नमख लेना हैं? काला नमख लेना है, सेंदा नमख लेना, या डेल लेना है? पाल एक आयिरड़ेक या चार खाराइठी है इसमें कौन सा नमख से रहे है वरी तो इक सवा लिये था,лек mümah moje Subscribe अपने पूछा भाष्शे केवरेओन है तो इसक आप ने पूछा उसम देड के जिसे चाहिए हैं नहीं बने सबस्क्रशा को पिया भी खाचा है। उससे चाहिए जिसमें इसमें बहुत बंगते हैं। यह सवाल है गुरू जी और एक यह है कि यह गुलाब जल और फिट्ट्री का आपने कल जो बताय था इसके बारे हम पूछाएं ज़ी चीक है जो देखे तामा नहीं मिला सकते सिर्के में तामा नहीं मिला सकते वो बहुत खतरनाक रेक्शन करता है और तामा दरसल जहरीला होता है इसको बस किसी भी एसिड वे यानि ना नमक डाल सकते इसमें ना कुछ और ऐसा एसिड तामा उससे रियक्ट करके जो लिक्विड बनाता है वो जहरीला होता है तो तामा तो बिलकुल नहीं डाल सकते और क्या पूछा है नमक के बारे मैंने आपको बता देकिन नमक किया तो बहुत होते हैं लेकिन मैंने कभी ये नमक नहीं बता है मैं हमेशा नमक जैतुन की सिफारिश करता हूं नमक जैतुन आप लिख ले नमक जैतुन असली में ये स्वाद में नमकी नहीं होता इसकी पहचान है देखने हैं बिलकुल नमक जैसा होता है एक चुटकी जिन मे एक बार ये दो बार इसे इस्तिमाल कर सकते हैं. तुझे माता जी को लेके सवा तक गर्भाश्य उनका बाहर आ गया था. हाँ, तो उनके लिए मैंने बताया था, मुझे याद है के गौन चिल्गोजा है. चिल्गोजे का गौन. चिल्गोजा एक ड्राइफूट है, जो जितन एक चिट्की गौन चिल्गोजा उन्हें खिलाएं. और एक चिट्की खाने का सोडा, जो मीठा सोडा कहलाता है, दो गिलास पानी मिलाके ये पानी पिला जिया करें. आपकी माताजी के लिए ये नस्खा है.